कुछ दिनों पहले मैंने यहाँ पे यूनिवर्स जो ऐप, जो एक सेबी रजिस्टर्ड ऐप है और आपको स्टॉक की रिकमेंडेशन और टिप्स देता है, उसके ऊपर डिटेल मैंने रिव्यू बनाया था। और आज हम लोग बात करने वाले हैं liquide app के बारे में, जो कि एक सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर काम करता है, डिफरेंट कंपनी है। तो क्या इसके प्लान्स है और इसका मेरे पास में पेड प्लान भी है पिछले कुछ महीनों से, तो मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है, तो ये सारी चीज़ जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरी अफिलिएट लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूज़ कर सकते हैं, जहाँ से आपको कुछ कॉइन्स वगैरह मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं liquide app की यहाँ पे बेसिकली बात करूँ तो ये सेबी रजिस्टर्ड यहाँ पे ऐप है, तो यहाँ पे आप इनका लाइसेंस वगैरह दे सकते हैं। एज ए इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र जो आर ए का जो लाइसेंस होता है वो इनके पास में है और प्रॉपरली इन्होंने अपनी वेबसाइट और ऐप के ऊपर भी जो है प्रॉपरली मेंशन कर रखा है। इसके अलावा अगर मैं कंपनी की बात करूँ तो यहाँ पे 2.2 मिलियन डॉलर्स की अभी तक ये फंडिंग उठा चुके हैं। और यहाँ पे मैं कंपनी की लाइफ की बात करूँ तो 2021 के अंदर ये स्टार्ट हुई थी। तो चलिए गाइस डायरेक्टली मैं आपको लाइव ऐप के ऊपर ले चलता हूँ। तो भाई ये मैंने अपनी ऐप को जो है ओपन कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास liquide वन की मेंबरशिप है, जो इनकी पेड मेंबरशिप हो चुकी है। अभी तक 139 डेज तक मैं यूज़ वगैरह कर चुका हूँ। अब बात करते हैं मेंबरशिप के अलावा इसमें क्या-क्या फीचर्स है और इस मेंबरशिप के क्या फ़ायदे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो भाई सबसे पहले सेक्शन आता है आपका पोर्टफोलियो का। तो यहाँ पे भी क्या सीन है कि आप अपने जितने भी ब्रोकर है, आपका ज़ेरोधा है, इसके अलावा धन है, इसके अलावा एंजल वन है, मतलब जितने भी लीडिंग ब्रोकर्स हैं मार्केट के अंदर, जो डिस्काउंटेड ब्रोकर है, फुल फ्लैज में भी आपको कोटक सिक्योरिटी वगैरह, मतलब जो भी स्मॉल केस को सपोर्ट करता है वो सारे ब्रोकर्स यहाँ पे जो है कनेक्ट हो सकते हैं। तो इन्होंने भी यहाँ पे स्मॉल केस की जो टेक्नोलॉजी है उसी को यूज़ में लिया हुआ है। तो यहाँ पे एक बार आपको अपना ब्रोकर कनेक्ट करा देना है और आपका पूरा पोर्टफोलियो जो है बेसिकली यहाँ पे इंपोर्ट हो जाता है। अब इस ऐप का यहाँ पे फायदा क्या है, ये आपको एक पूरा ओवरव्यू देता है कि आपका जो पोर्टफोलियो है वो हेल्दी है कि नहीं है। प्लस यहाँ पे आप ग्राफ देख सकते हैं, जैसे पहला मेरा एवरेज था, अभी राइट now मेरा पोर्टफोलियो हेल्दी है। प्लस ये आपको प्रॉपर जो आपकी इन्वेस्टिंग रिपोर्ट कार्ड बताता है, जैसे लार्ज कैप आपका कौन सा है, वैल्यू इन्वेस्टिंग है, बैलेंस है, ग्रोथ है, लार्ज कितना है, मिड कितना है, स्मॉल कितना है, आप कितना रिटर्न यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। निफ्टी 50 के साथ में भी आप इसको ट्रैक वगैरह कर सकते हो। साथ में सेक्टर वाइज भी जो आपको जितने भी आपके स्टॉक्स होंगे उनका स्प्लिट आपको बता देगा, मार्केट का स्प्लिट बता देगा। साथ में यहाँ पे जिस भी स्टॉक के अंदर रेड फ्लैग्स होंगे वो भी यहाँ पे आपको प्रॉपरली तरीके से दिखा देता है। प्लस उसको क्या करना है क्या नहीं करना, तो ये भी रिकमेंडेशन आपको ये प्रोवाइड कर देता है। इसके अलावा भाई इसके अंदर ना एक एक स्टॉक की जो आपको इन डेप्थ डिटेल मिल जाती है। कोई भी आप स्टॉक जो इस ऐप के ऊपर यहाँ पे सर्च करोगे तो आप देख सकते हो, जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं अडानी पावर स्टॉक को यहाँ पे सर्च करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मेरे को स्टॉक का जो स्कोर बता देगा कि बुलिश है, बियरिश है। साथ में अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे जितने भी क्रिटिकल अपडेट्स होंगे, स्टॉक के हाईलाइट्स क्या है, सेंटीमेंट क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, मार्केट की प्राइसिंग के अकॉर्डिंग क्या चल रहा है, प्रॉफिट आप देख सकते हो डिक्लाइन हो रखा है, शॉर्ट एनालिसिस हो गया, मतलब ऐसी चीज़ें जो आपको किसी भी जैसे मनी कंट्रोल या कोई भी वेबसाइट पे चले जाओ वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलती। तो बहुत ही प्रॉपर तरीके से चार्ट चार्ट वाले मेथड के थ्रू, मतलब कोई भी एक सिंप्लीफाई, मतलब जो जिन्होंने जिस मार्केट में एंटर भी किया है वो भी इनके थ्रू यहाँ पे बहुत ही आसानी से किसी भी स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे स्टॉक का आपको शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों टाइप का आपको स्कोर दिखाएगा, तो उसके बेसिस पे भी आप किसी भी स्टॉक को जज कर सकते हो। अब भाई ये तो बात हो गई बेसिकली आपके पोर्टफोलियो की, जैसे आप पोर्टफोलियो कनेक्ट कराओगे आपको सारे इनसाइट्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे साइड में आपको मार्केट का सेक्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको लाइव जितने भी आईपीओस वगैरह चल रहे हैं, मार्केट के अंदर आज का सेंटीमेंट क्या है, फियर है, बुलिश है, बेयरिश है, सब कुछ आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से दिखाता है। फिर आप नीचे जाएंगे तो मार्केट के इंडाइसेस मिल जाएंगे, जितने भी हाई स्कोरिंग स्टॉक्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगे, टॉप गेनिंग स्टॉक्स हो गए, लूजिंग स्टॉक्स हो गए। साथ में भाई यहाँ पे आपको कई सारे स्क्रीनर देखने दिखने को मिल जाएंगे। कुछ स्क्रीनर यहाँ पे फ्री है, जैसे आप 52 वीक लो हो गया, 52 वीक हाई वगैरह हो गया। कुछ स्क्रीनर आपको प्रीमियम देखने को मिल जाएंगे जिनके पास में वन मेंबरशिप है, जैसे ब्रेकआउट स्टॉक्स देखने हैं आज के, पॉसिबल ब्रेकआउट स्टॉक्स देखने हैं, हाई डिलीवरी देखनी है, तो ऐसे कई सारे यहाँ पे स्क्रीनर्स दिए हुए हैं जिसमें कई सारे फ्री भी है, अच्छे खासे जो आपको वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, और कई सारे आपको प्रीमियम भी देखने को मिल जाते हैं। फिर भाई इनका एक सेक्शन आता है लीमो करके, तो यहाँ पे आप किसी भी स्टॉक को बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है, ये सारी एडवाइस ले सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप जैसे मैं आस्क लीमो के ऊपर क्लिक करूंगा, आपको यहाँ पे केवल स्टॉक जो है यहाँ पे सर्च करना है। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम लोग रिलायंस को ले लेते हैं। फिर उसके बाद में भाई ये पूछेगा क्या इस स्टॉक को आप होल्ड करते हो, अगर करते हो तो किस एंट्री प्राइस के ऊपर आपने जो एंटर कर रखा है वो आपको प्राइस डालनी है, आपको क्वांटिटी सेलेक्ट करनी है। अगर ऐसा नहीं है तो ये आपको सिंपली पूछेगा कि कितने टाइम के लिए आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, थ्री मंथ्स के लिए, तीन से बारह महीने के लिए, तो वो पीरियड आपको सिंपली तरीके से सेलेक्ट करना है। भाई यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे आपने ये क्वेश्चन पूछा है, यहाँ पे इनकी रिपोर्ट वगैरह आ जाती है और इसके अंदर इनका वर्डिक्ट जो है वो बेसिकली बाई का है तीन से बारह महीने के लिए। प्लस आपको ये प्रॉपर जो है डिटेल बना के देता है कि क्रिटिकल अपडेट्स क्या हो गया, इनका खुद का टेक क्या है, तो आपको पूरी समरी बना के देगा कि इनका जो बाय वर्डिक्ट है आखिर क्यों है। तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है अगर आप किसी भी स्टॉक के ऊपर जो है रिसर्च करना चाहते हो या इनकी एडवाइस वगैरह लेना चाहते हो। फिर भाई अगला जो इनका फीचर है वो बेसिकली इन्वेस्ट का है। इन्वेस्टमेंट इनके पास में दो तरह के फीचर है, एक बास्केट का, एक स्टॉक्स का है। स्टॉक्स के अंदर क्या होता है, इनके पास जितने भी लाइव ट्रेड्स होते हैं जो ये रिकमेंड करते हैं कि ये स्टॉक्स आपको खरीदना चाहिए, बेचना चाहिए, जो भी होता है वो आपको यहाँ पे स्क्रीन के सामने दिखाई देगा। जैसे अभी आप स्क्रीन के सामने देख सकते हो, एक मेरे को एच डी एफ सी बैंक का यहाँ पे जो है लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक्स दिखा रहा है। आप पास्ट ट्रेड देख सकते हो उनका कितना इनका सक्सेस रेशियो है, विन और लॉस का क्या रेशियो है, तो 80% से ज़्यादा जो है प्रॉफिटेबल ट्रेड्स है। स्टॉप लॉस आप देख सकते हो 20% है। और पिछले जितने भी स्टॉक्स है, किन किन स्टॉक्स ने जो अपना टारगेट हिट कर लिया है और किस प्राइस के ऊपर इन्होंने एंट्री मारी थी और कब यहाँ पे टारगेट हिट हुआ है, तो ये सारी हिस्ट्री यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। और ये एक बाकायदा प्रीमियम इनका फीचर है। इसके अलावा भाई बास्केट वाला जो सेक्शन है, यहाँ पे ये पूरा स्मॉल केस की तरह काम करता है। यहाँ पे एक बास्केट दी होती है, उसके अंदर मल्टीपल टाइप के स्टॉक्स होते हैं, तो जो भी आपकी भाई रिस्क प्रोफाइल होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप बास्केट वगैरह चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट बास्केट दिखेंगे और इसको आप प्रॉपरली जो है इनका डिटेल कंपैरिजन कर सकते हो निफ्टी हंड्रेड के साथ में, मतलब जो भी इनका बेंचमार्क है, जैसे निफ्टी फाइव हंड्रेड हो गया तो एक साल का कितना रिटर्न है, तीन साल का कितना है, पाँच साल का कितना है, प्लस इसके अंदर स्टॉक्स कौन कौन से हैं, तो ये भाई पूरा का पूरा जो है प्रीमियम फीचर है। और भाई ऑलरेडी आपने अपने जो है डीमेट अकाउंट को यहाँ पे लिंक करा रखा है, तो किसी भी में भी अगर इन्वेस्ट वगैरह भी करना है तो यहाँ पे आप सिंपली तरीके से जो है वन टाइम या लमसम जो भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो वो यहाँ पे कर सकते हो। जो रीबैलेंस पीरियड है वो भी यहाँ पे आपको प्रॉपर दिखाता है, आप देख सकते हो मंथली बेसिस पे रीबैलेंस पीरियड है, तो यहाँ पे किस स्टॉक को किस टाइम पे बेचना है, ये सारी अलर्ट्स अपडेट्स वगैरह भी ये आप ऐप जो है आपको बेसिकली यहाँ पे प्रोवाइड करती है। इसके साथ में भाई अगर होम सेक्शन के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे आपको कुछ अकेडमीज करके भी सेक्शन मिल जाएगा, तो इनके अलग अलग वेबिनार्स वगैरह जो है चलते रहते हैं जिसके अंदर आप पार्टिसिपेट वगैरह कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो है आपको न्यूज़ वाला सेक्शन मिल जाएगा, आपको रिजल्ट्स वाला यहाँ पे सेक्शन देखने को मिल जाता है। हर अलग कंपनी के रिजल्ट्स वगैरह अनाउंस होते रहते हैं तो वो आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से यहाँ पे एक ही स्क्रीन पे देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो अगर आप बिगनर लेवल पे स्टॉक मार्केट के अंदर एंटर कर रहे हो, आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता स्टॉक को बाय करके रखना है, होल्ड करके रखना है या फिर सेल कर देना है, मेरे पोर्टफोलियो का यहाँ पे हेल्थ चेकअप वगैरह क्या है, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा खासा ऐप है। प्लस यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा, इनकी जो वन मेंबरशिप है उसके अंदर आपका पोर्टफोलियो हेल्थ चेकअप भी है, मतलब अगर आपको मैनुअली इनके साथ में वन टू वन बात भी करनी है, प्रॉपरली जो सेबी रजिस्टर are I S होते हैं उनके साथ बात करनी है, तो आप अपनी अपॉइंटमेंट वगैरह भी यहाँ पे बुक वगैरह कर सकते हो। कॉन्स की बात करूँ तो भाई इसके अंदर बीएसई वाले स्टॉक्स बेसिकली नहीं होते, केवल जो एनएसई वाले स्टॉक्स है उन्हीं को आप केवल यहाँ पे जो है कंसिडर वगैरह कर सकते हो। तो guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.